दोस्तों, Board Exam 2021 में बैठने वाले स्टूडेंट के लिए एक बहुत ही बड़ा बिग चेंजमेंट भारत सरकार के द्वारा किया गया है, जो आपके पैटर्न के ऊपर है कि किस तरीके से आपका एग्जाम इस बार हैंडल होगा। 2021 में आपका पेपर कौन से क्वेश्चंस पूछे जाएँगे, जो अभी OFFICIAL UPDATE आप चेक कर सकते हो। तो इस चीज़ को जानना बहुत जरूरी है। आप सभी ने पढ़ा होगा तो भी अच्छी बात है, और जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो जरूर देख ले। पता नहीं क्वेश्चंस पेपर आप क्या पढ़ रहे हो और आपके एग्जाम में क्या है। तो सबसे पहले आप जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं, नहीं तो आप हमको यहाँ पर सुन सकते हैं दो मिनट। तो देखिएगा दोस्तों, अगर बात करें cbse ने दसवीं और बारहवीं कक्षा में परीक्षा पैटर्न में बदलाव किया है। यह बदलाव इसी सत्र अर्थात शैक्षिक 2020 यानी जो सत्र हमारा है वो cbse pattern पर आधारित है, 2020 और 21 में लागू होगा, जो इस बार परीक्षा में बैठेंगे प्रत्येक छात्र प्रत्येक छात्रा। परीक्षा के पैटर्न में यह बदलाव है, सैंपल पेपर से चेक किया जा सकता है जो अभी अपडेट हुआ है, जिसे ऑफिशियल वेबसाइट पर सैंपल के जरिए चेक किया जा सकता है। लेकिन आप सभी को वहां पर सैंपल में थोड़ा सा बदलाव नहीं समझ में आएगा, लेकिन एक्चुअल में क्या हुआ है ये देखिएगा। इस बदलाव के तहत ही cbse के दसवीं और बारहवीं के परीक्षा की बात करें, पहले दसवीं की बात कर लेते हैं। तो दसवीं के पहले हम हिंदी विषय की बात करते हैं। हिंदी विषय में अब केवल दो ही खंड होंगे, दो खंड होंगे। अब हम कह सकते हैं कि पहले कितने खंड होते थे वो भी बताएँगे। केवल दो ही खंड आपके घटा के कर दिए गए हैं, जिसमें आपका जो प्रथम सेक्शन होगा उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे, यानी दो खंड होंगे। पहले आपके फोर सेक्शन आते थे, अब आपके केवल टू, टू सेक्शन होंगे, जिसमें जो पहला सेक्शन होगा उसमें केवल आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे, जिसमें आप टिक मार्क मारोगे। क्लियर, मेरी बात समझ रहे ना? तो वस्तुनिष्ठ प्रकार यानी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस होंगे, जबकि जो सेकंड आपका सेक्शन होगा उसमें लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय जो आपके मिनिमम क्वेश्चंस होंगे वो होंगे। अभी तक हिंदी में चार सेक्शन हुआ करते थे, चार खंड हुआ करते थे। अभी क्या है, कोरोना महामारी के चलते केवल दो सेक्शन किया गया है। आप अपना पैटर्न चेक कर सकते हो, ठीक है ना। पहला सेक्शन आपका 40 मार्क्स का होगा और सेकंड जो सेक्शन होगा, द्वितीय खंड होगा, वो भी आपका 40 अंक का होगा। ये बड़ा चेंजमेंट है। अब हम आगे की बात करते हैं। सबसे नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये बनता है, cbse ने इसी प्रकार का बदलाव बारहवीं के इंग्लिश विषय में किया है। अभी तक इंग्लिश में तीन खंड हुआ करते थे, परंतु अब दो सेक्शन होंगे, दो खंड होंगे, यानी केवल दो खंड से प्रश्न पूछे जाएँगे। पहले खंड में पूरी तरीके से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे और दूसरे खंड में लघु और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे जो मिनिमम कैटेगरी में होंगे। cbse बोर्ड ने यह बदलाव 2021 परीक्षा के लिए किया है, यह आपका बारहवीं के लिए है। आगे मैं बात करूँगा जो पैटर्न में बदलाव हुआ है। इसके अलावा बारहवीं जीव विज्ञान के प्रश्न पत्र में पांच की जगह चार भाग होंगे, यानी जो बायोलॉजी सेक्शन के बच्चे हैं वो उसमें आप देख सकते हो कि केवल मात्र चार भाग होंगे।
इसमें प्रश्नों की संख्या 27 से बढ़ाकर 33 कर दी गई है। इस प्रकार मनोविज्ञान में इस साल वस्तुनिष्ठ प्रश्न की संख्या 17 से बढ़ाकर 21 कर दी गई है। मतलब कुछ अगर कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो 33 परसेंट आपका सिलेबस रिड्यूस करा गया था, उसके पैटर्न के आधार पर सेक्शन को भी डाउन किया गया है। सेक्शन को डाउन किया गया है, इसके साथ ही साथ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को बढ़ाकर लघु उत्तरी और दीर्घ उत्तरी, यानी अगर हम बात करें जो आपके मैक्सिमम नंबर के जो ज्यादा लिखने वाले उत्तर थे वो कहीं ना कहीं उनको कम किया गया है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस को बढ़ाया गया है। आगे की बात करेंगे दोस्तों, इसी तरह CBSE बोर्ड ने कला संकाय के कई विषयों में प्रश्न पत्र की संख्या घटाई है। बोर्ड के कक्षा दसवीं में इस बार मल्टीपल चॉइस वाले प्रश्नों की संख्या 18 की जगह 15 कर दी है। इसमें क्वेश्चंस की संख्या थोड़ी सी कम करी गई है। मैं सिंपल सी बात करूं कि बारहवीं कक्षा में कला संकाय में 18 की जगह 15 की गई है। इनमें से 14 प्रश्नों को जवाब ही देने हैं। मतलब यहां पर आपको क्या है, यहां पर आपको थोड़ा सा सहूलियत मिल जाएगी। मतलब मैं कह सकता हूं कि 18 की जगह पर 15 कर दी गई है, लेकिन 14 प्रश्नों के जवाब ही देने हैं। परीक्षा नियंत्रक संयम भारद्वाज ने कहा है कि बदलाव की जानकारी सैंपल पेपर से दे दी गई है, जो आप अभी अपडेट जो हुए हैं उन सभी को चेक कर सकते हो official C B S E dot N I C dot in पर। मेरी बात सभी बच्चों को अगर समझ में आई है, यहां पर आपके बोर्ड एग्जाम को खुशी-खुशी पार करा दिया जाता है, इसलिए लाइक तो बनता है और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ये बच्चों का चैनल है और मुझे, मैं एक टीचर होने के नाते मुझे बहुत सारा एक्सपीरियंस है बोर्ड एग्जाम्स के। हर पहलू को यहां पर परखना हमारा ही काम होता है और हर बच्चे को प्रेशर से मुक्त कराना हमारा काम होता है। इसलिए ईश्वर से प्रेयर करेंगे जो सभी बच्चे इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं उन सभी का, और जितने भी माता-पिता पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं उन सभी बच्चों, उन सभी माता-पिताओं से यहां पर मैं निवेदन करना चाहूंगा कि अपने बच्चों के ऊपर प्रेशर ना बनाएं। और हम ईश्वर से प्रेयर करेंगे कि भैया कहीं ना कहीं आपका रिजल्ट मैक्सिमम नंबर में आए, मिनिमम की कोई बात नहीं, पास आउट की कोई बात नहीं है, मैक्सिमम से मैक्सिमम जिसमें आपका नाम हो। वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद, आदाब, सत श्री अकाल, ताल ठोकर, जय महाकाल। सब्सक्राइब करें चैनल को और जुड़े रहें पल पल के अपडेट के लिए। वंदे मातरम।